हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो आर चैनल ऑनलाइन बेरी और मेरा नाम है हरशिद बेरी आज का हमारा वीडियो बहुत ही स्पेशल एस वेल एज शॉट होने वाला है आज के हमारे वीडियो में हमारे कुछ सब्सक्राइबर और व्यूवर्स ने कमेंट करा था आपके एक्स साथ seven years का experience है e-commerce industry में तो आपके लिए ऐसी कौन सी चीजे हैं या कौन सी ऐसी टिप्स और ट्रिक्स वर्क करी हैं जिससे आपकी सेल बूस्ट हुई है Amazon हो गया Flipkart हो गया मीशो हो गया तो वह ऐसे कुछ secrets हमको भी शेयर करिए हमारे पास total three tips हैं जो हमारे experience के हिसाब से हमार बाकी की डो टिप जानने के लिए आपको इस वीडियो को लाइक करना पड़ेगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और स्क्रीन पर दिये गए WhatsApp नंबर पर आप मैसेज करके हमसे वह बाकी की डो टिप्स जान सकते हैं तो जान लेते हैं कौन सी है वह secret टिप ज जो फर्स्ट टिप है जिसने हमारे लिए काफी अच्छा परफॉर्म करा है या बोल सकते हैं कि हमें काफी उस टिप से उस ट्रिक से बेनिफिट हुआ है तो इंक्रीज आर प्रोड़क्ट विजिबिलिटी और गैनिकली जब भी आप अपना प्रोड़क्ट लिस्ट करते है Amazon पे, Flipkart पे, Misho पे तो देखना वहाँ पे आप लोगों को एक form मिलता है या फिर एक Excel sheet मिलती है जिसमें काफी number of options होते हैं जो आपको लोगों को fill करने पड़ते हैं उसी form में या उसी dashboard में आप देखिएगा दो option होते हैं एक होता है style code, second होता है model name अब देखिए कि हर product का style code नहीं होता और हर product का model name नहीं होता, अगर आपके product का style code है या model name है तो well and good आप उसको fill कर दीजे, बट अगर आपका कोई particular style code या particular कोई model name नहीं है, जैसे कि clothing हो गए, उनका कोई ऐसा model name नहीं होता है, वो shirt है तो shirt रहेगी, T-shirt है तो T-shirt रहेगी, ऐसे fashion accessories हो गए उनमें भी style code नहीं होता है, ऐसे बहुत सारे bags वगरा हो गए, ऐसे particular style code नहीं होता है, है आपको लगता है, तो आप fill कर ये नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं, वहाँ पे style code और model name की जगे, वहाँ पे आप style code में तीन अपने top 3 keywords डालिएगा, जो आपके product से related है, और model name में आपके top 2 keywords ड के, उन model name और style code में आपको fill कर देने है, इससे क्या होगा, कि आपकी product की visibility और गेनिकली marketplace पे increase करेगी, और आपके product की ranking भी काफी improve होगी, keywords वाली जगे तो आपको keywords डालने ही है, अब ये देखे, ये जो दो option है, यहाँ पे आपको और ज़्यादा keywords डालने का एक मौका मिल या एक chance मिल गया, तो अगर इन दोनों जगे आप अपने top 5 keywords डाल देते हैं, साती सात में आप keywords वाले option में भी keywords डाल देते हैं, तो आपके product की visibility काफी ज़्यादा improve होगी, और product की visibility इंप्रूव होगी, तो आपकी sale को भी boost मिलेगा, आपकी performance में भी काफी improvement आएगा, और second और third tip जो हमारी है secret tip, वो जानने के लिए आपको इस video को like करना पड़ेगा, हमारे channel को subscribe करना पड़ेगा, और जो screen पर whatsapp दिया गया है number, उस पर आपको just message करना पड़ेगा, कि आपको हमको बाकी की 2 secret tips हमारे साथ share कर दीजे, हम within 10 minutes आपको reply करके, बाकी की जो secret tip है, जिसने हमारे को as a seller benefit करा है, वो हम आपके साथ share कर देंगे, तो hopefully आपको इस video पसंद आया होगा, हम इसी तरह से e-commerce के related secret tips, tricks और काफी learnings लाते रहते हैं, तो हमारे channel को आप subscribe कर लीजे, आपको future में काफी help मिलेगी related to selling on Amazon, Flipkart, MeShow, और अगर आप हमसे direct one-to-one training लेना चाते हैं related to e-commerce, तो भी आप हमें दिये गए WhatsApp number पे message कर सकते हैं, हम direct one-to-one training देते हैं, training paid होती है, बट इसमें हम आपसे one-to-one connect होके आपको A to Z सारी e-commerce की detail देते हैं, और आपको एकदम easy कर देते हैं आपकी e-commerce की जर्णी को, तो मिलते हैं next video में, bye